रोहित शेटी ने सलमान खान की आने वाली मूवी सिकंदर को लेकर शांदार स्टेटमेंट दे दिया रोहित शेटी कहते हैं कि सिकंदर मूवी का जब नाम सुनते हैं तो हमें एक ही चीज याद आती है और वो है एक्षन वो भी भाईजान के साथ यानि कि इस बार भाईजान एक्षन की पहुचार करने वाले हैं बॉक्स आफिस पर और रोहित शेटी कहते हैं कि सलमान खान एक्षन की दुनिया के बेताज बादशा और जब सलमान खान बड़े परदे पर आते हैं तो एक अलग ही लेवल होता है फैंस की दिलों में सलमान खान के लिए और रोहित शेटी कहते हैं कि सलमान खान की सिकंदर मूवी का हम बहुत ज्यादा इंतजार कर रहे हैं सबसे चौकाने वाली बात तो ये है कि हमें मूवी से पहले ट्रिलर का बहुत ज्यादा इंतजार है और रोहित जेटी कहते हैं कि इस बार सलमान खान ने एक बड़ा कदम उठा लिया है अपना और इंडियन सिनेमा का नाम रोशन करने के लिए दोस्तों क्या ये मूवी ब्लॉक बोस्टर रह पाएगी या नहीं? कमेंट लाजमी करना रोहित शेटी कहते हैं कि इस बार सलमान खान इंडियन सिनेमा को बड़ी उचायों पर पहुचा सकते हैं कि पूरी फिल्म इंडस्री हिल चुकी है जब से सिकंदर मूवी की अनॉंस्मेंट हुई है तब से और रोहित शेटी कहते हैं कि जब बात खतरनाक स्टंट्स और दमदार परसनेलिटी की आती है तो हमें एक ही आदमी का नाम याद आता है और वो है सलमान खान और जब ऐसे आदमी के साथ सिकंदर जैसी मूवी का प्रोजेक्ट हो और AR मुर्गुदास और साजित नाध्यादवाला का साथ तो आप इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि ये मूवी कितनी बड़ी तबाई मचा सकती है बॉक्स आफिस पर और ऐसी मूवी के रिकोर्ड कोई भी नहीं तोड़ पाएगा क्योंकि सलमान खान इस बार एक्शन के साथ भरपूर तैदाद में उतर रहे हैं सिकंदर मूवी के अंदर और रोहिट शेटी कहते हैं कि मुझे इस मूवी का बहुत ज्यादा इंतजार है क्योंकि ऐसी मूवी आ रही है जो बहुत सारे रिकोर्ड को तोड़ के रख देगा मगर रोहिट शेटी ने इस बात का भी खुलासा किया है कि सलमान खान ने सिंगम अगेन मूवी के अंदर केम यू देने के लिए राजी हो चुके हैं ना दोस्तों रोहिट शेटी ने कहा है कि इस बार दीवाली के मौके पर हमें बाजी राव सिंगम के साथ सलमान खान यानि के हमारे जुल्बुल पांडे भाईया भी दिखने वाले जो दबंग में आते हैं और इस बार सिंगम मूवी भी कुछ कम नहीं है क्योंकि इस मूवी के ट्रेलर ने बड़ी तबाई मचाई है दोस्तों क्या आपने सिंगम अगेन मूवी का ट्रिलर देखा है हाँ लाजमी देखा होगा उस ट्रिलर के अंदर सलमान खान को नहीं दिखाया गया है क्योंकि रोहित शेटी ने ये कहा है कि इस बार सल्मान खान एक अलग ही लेवल के साथ इंट्री मारने वाले और वो सबसे अलग होगी और जुलबुल पांडे भहिया का एक अलग लुक हमें देखने को मिल सकता है सिंगम एगेन के अंदर और अगर आप सल्मान खान के डाय हर्ड वाले फैन हैं तो चैनल को सबस्क्राइब लासमी करते जाना और अगर वेडियो अच्छी लगे तो लाइक और शेयर भी करते जाना चलिए मिलते हैं दूसरी वीडियो में शुक्रिया